होसले जिनके बुलंद होते हैं उडान उनकी आसमान से भी उची होती है देश के यशस्वी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के नित्रित्व में फ्यूचर रेडी इंफ्रस्ट्रक्चर का निर्मान देश की प्राथमिकता रहा है पिछले साथ सालों में देश की विकास यात्रा के रूप में सिविल एवियेशन सेक्टर ने अभूत पूर्व प्रगति की है ये संकल्प बधने तृत्व काही परिणाम है कि आजादी से लेकर वर्ष 2014 तक जहां देश में केवल 74 एरपोर्ट थे वहीं पिछले साथ सालों में 84 प्रतिशत की विर्धी हुई और आज 62 नए एरपोर्ट के साथ कुल 136 एरपोर्ट संचालित है सिविल एवियेशन इंफ्रास्ट्रक्चर के विकास के लिए 17,600 करोड रुपए से नए एरपोर्ट, टर्मिनल भवन और वाटर एरोड्रोम का निर्मान कराया गया जिससे देश के सुदूर क्षेत्र और नए राज्य भी भारत के एवियेशन मैप पर आ गये है नए अंतर राष्ट्रिय हवायडों का निर्मान होने से भारत विदेशी निवेशकों के लिए पसंदीदा देश बन गया आवा गमन सुगम होने से पर्यटन को बढ़ावा मिल रहा है उडान यूजना के अंतरगत आज देश के टियर थ्री शहरों में रहने वाले सामाने जन्भी हवाई यात्रा द्वारा देश विदेश से जुड़ गए है यहां उत्तर प्रदेश में भी कनेक्टिविटी लगातार बढ़ रही है यूपी के अलग-अलग अंचलों में हवाई मार से कनेक्टिविटी बहुत जल्ग बहुत मजबूत हो जाएगी पलायन और भरष्टा चार वाली पहचान का दंश जेल रहे प्रदेश की कमान माननीय मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जी ने संभाली वह निवेश और Ease of Living के लिए जरुनी कनेक्टिविटी को प्राथमिकता देते हुए सडक, मेट्रो, एयर जैसे क्षित्रों में रिकॉर्ड विकास कारियों की शुरुवात की वर्ष 2017 से पहले उत्तरप्रदेश में मात्र 6 एरपोर्ट क्रियाशील थी आज उत्तरप्रदेश में 3 इंटरनाशनल एरपोर्ट सहित, कुल 9 एरपोर्ट क्रियाशील हैं और 4 इंटरनाशनल एरपोर्ट जेवर नौईडा वा 5 इंटरनाशनल एरपोर्ट अयोध्या में बनने जा रहा है इसके अलावा दस एरपोर्ट का निर्मान मिशन मोड में चल रहा है जिन में से पाँच एरपोर्ट मार्च 2022 तक तयार हो जाएंगे आज माननीय प्रधान मंतری जी द्वारा देश के सबसे बड़े ऐयपोर्ट नौइडा इंटरनेशनल ग्रीन फिल्ड एयपोर्ट जेवर का शिला न्यास किया जा रहा है जो माननिय प्रधान मंत्री जी के विजन के अनुरूप देश की कनेक्टिविटी के विकास में नया अध्याय चोड़ेगा इसके साथ ही उत्तरप्रदेश देश में सरवाथिक पाँच इंटरनाशनल एयरपोर्ट वाला राज्जी बन जाएगा कुल 30,000 करोड की लागत से बनने वाले इस एयरपोर्ट के पहले चरण में 4,600 करोड रुपई की लागत से 3,300 एकड़ भूमी पर दो रनवे का निर्मान किया जाएगा दूसरे चरण में 5,800 हेक्टेर में 5 रनवे और एक मिंटिनेंस भवन विकसित किया जाएगा ग्रीन फील्ड एयरपोर्ट देश की राजथानी दिल्ली के परिक्षित्र में दूसरा इंटरनाशनल एयरपोर्ट होगा उत्तरप्रदेश और देश की प्रगती को नई गती देने वाले नौईडा इंटरनाशनल एयरपोर्ट का निर्मान मात्र 34 माह में पूरा करने का लक्ष तै किया गया है वर्ल्ड क्लास सुविधाउं और क्षमता वाला अंतरराश्ट्रिय एइपोर्ड दिल्ली, नॉडा, गाजियाबाद, अलीगड, आगरा, फरीदाबाद जैसे कई महत्वपूर्ण शहरों और आसपास के क्षित्रों की करोणों की आबादी को लाभान वित करेगा नॉडा एइपोर्ड बनने से हर साल सबा करोड से अधिक यात्रियों का अवागमन होगा भारत में पहली बार इंटीग्रेटिड मल्टी मॉडल कारगो हब की अवधारणा के साथ एएरपोर्ट का निर्माण किया जा रहा है जिससे लॉडिस्टिक लागत में कमी और समय की बचत होगी और लोकल उत्पादव फसलों की पहुँच अंतर राष्ट्रिय बाजारों में बढ़ेगी अब न सिर्फ उत्तर प्रदेश और देश को दुनिया के साथ एक नई कनेक्टिविटी मिलेगी बलकि उत्तर प्रदेश के साथ पूरा उत्तर भारत ग्लोबल लॉजिस्टिक मैप पर उपरेगा जेवर एरपोर्ट के आसपास एरो सिटी, दस हजार करोड रुपे के लागत से फिल्म सिटी मेडिकल डिवाइस पार्क, तीन हजार करोड के निवेश से अपरल पार्क, मल्टिप्लैक्स, मॉल, कन्वेंशन सेंटर, नई आध्योगे के काईयां फसल मंडी एवं उत्तर प्रदेश डिफेंस इंडस्ट्रियल कॉरिडोर के अली गढ़ नोट के निर्मार से पश्चिमी उत्तर प्रदेश की तस्वीर बदल जाएगी स्थानिय हुनर को भी नई पहचान मिलेगी, पर्याटन विकास एवं सर्विस सेक्टर को बढ़ावा मिलेगा, रोजगार के नए अवसर उपलब्ध होंगे एक लाग से अधिक लोगों को रोजगार मिलेगा अर्थ व्यवस्था और इंफ्रास्ट्रक्चर के मजबूत होने से उत्तर प्रदेश देश की सबसे बड़ी अर्थ व्यवस्था बनने की ओर अग्रसर है आज उत्तर प्रदेश माननिय प्रधान मंत्री जी के आत्म निर्भर भारत के संकल्प और मेकिन इंडिया भियान में योगदान दे रहा है और निवेश की उची उडान भर रहा है सोची मानदार, काम दमदार